नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
जय हिंद बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने ऐल्डीहाइड और कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड को कंप्लीट कर लिया है, यानी कि हमने सारे टॉपिक्स वहां पर डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं प्रश्नोत्तरी सीरीज के ऊपर, यानी कि ये इस चैप्टर की आखिरी वीडियो होगी जिसमें हमारे पास कुछ प्रश्न होंगे, उनका हम देखेंगे कि किस प्रकार से उनको हल किया जाता है। तो चलिए एक एक करके क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन यही है कि निम्नलिखित यौगिकों की संरचना बनाइए, यानी कि आपको कुछ आईयूपीएसी नाम दिए होंगे या फिर कॉमन नेम दिए होंगे, उनकी आपको क्या बनानी है, संरचना बनानी है। और ये आपको पहले से आता ही होगा कि किस प्रकार से इनकी संरचना लिखते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है थ्री मेथिल ब्यूटेनल, तो अगर ब्यूटेनल या नैल आता है एंड में, इस प्रकार से अगर नैल आएगा और नल आएगा, दोनों बराबर ही हैं, तो दोनों को आप एक ही मानेंगे। तो इसका मतलब होता है कि यहाँ पर जो हाइड्रोकार्बन है उसके साथ लगा हुआ है ऐल्डीहाइड, यानी कि अंत में क्या लगा होगा, सी एच ओ लगा होगा, ये आप ध्यान रखेंगे। और अगर नॉन आएगा या फिर ऑन आएगा तो उससे समझ जाना कि वहां पर क्या है, वहां पर हमारा कीटोनिक ग्रुप उपस्थित होगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं इसकी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ब्यूट, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कार्बन की चेन बनानी है, यानी कि चार कार्बन यहाँ पर आएंगे। नल आ रहा है तो मतलब आखिर वाले कार्बन के साथ क्या होगा, डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन होगा और यहाँ पर हाइड्रोजन। और थ्री मेथिल की बात आ रही है तो पहला कार्बन अगर ये है, दूसरा ये है, तो तीसरा ये है, तो यहाँ पर तीसरे कार्बन के साथ क्या लगा हुआ है, एक मिथाइल समूह लगा हुआ है, यानी कि सी एस थ्री लगा है, और बाकी तो सब सेम ही है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन से इसकी वैलेंसी कंप्लीट हो जाएगी। इस प्रकार से ही हम यहाँ पर इसका आईयूपीएसी नाम या फिर इसकी संरचना आईयूपीएसी नाम से हम यहाँ पर बना सकते हैं।
अगर इसको खोलकर लिखें तो डायरेक्ट आप लिख सकते थे C S three C H और यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर हो जाएगा सी एच टू और सी एच ओ। ये हमारा क्या होगा, थ्री मेथिल ब्यूटेनल। चलिए दूसरा क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। दूसरा यहाँ पर दे रखा है पी नाइट्रोप्रोपियोफिनॉन। अब यहाँ पर नॉन आ रहा है यानी कि ऑन आ रहा है सफिक्स में एंड में, तो इससे मैंने क्या कहा था कि इसका मतलब है कि यहाँ पर कार्बन डबल बॉन्ड यानी कि यहाँ पर क्या है, हमारा कीटोन उपस्थित है, ऑन आ रहा है ना। तो यहाँ पर करना क्या है आपको, सबसे पहले पैरानाइट्रो बनाना है, यानी कि ये पैरानाइट्रो है और ये किसके साथ लगा हुआ है, फिनॉन के साथ लगा हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करनी है, हाइड्रोकार्बन की संख्या लिखनी है, जो कि यहाँ पर प्रोपेन लिखा हुआ है, प्रोपियो लिखा हुआ है। तो यहाँ पर क्या होगा, सी एच टू, यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर क्या आ जाएगा, कार्बन और डबल बॉन्ड के साथ क्या लगा हुआ है, ऑक्सीजन, और इसी कार्बन के साथ यहाँ पर क्या लगा हुआ है, पैरानाइट्रोफिनॉन लगा हुआ है। ये हो गया यहाँ पर फिनाइल, और फिनाइल के पैरा पोजीशन पर क्या लगा हुआ है, नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ है। तो पैरा पोजीशन कौन सी है इसकी, ये अगर इसकी सब्स्टिट्यूटेड ग्रुप है तो यहाँ पर इसकी होती है पैरा पोजीशन। इसके बाद क्या आता है, इसके बाद आता है यहाँ पर ऑर्थो और ये मेटा, फिर ये क्या होगी इसकी पैरा पोजीशन। तो यहाँ पर इस पोजीशन के ऊपर लगा होगा नाइट्रो ग्रुप, यानी कि एन ओ टू यहाँ पर लगा होगा। तो अब ये यहाँ पर क्या बन गया, पैरा नाइट्रोप्रोपियोफिनॉन। और आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, कीटोनिक ग्रुप उपस्थित है। यही तो होता है कीटोन कि दोनों तरफ क्या होता है, सी और यहाँ पर डबल बॉन्ड और यहाँ पर होता है आर डैश, मान लो ये, ये लगा हुआ है आर डैश के साथ और ये हो गया आर, यानी कि ये एरोमेटिक रिंग है यहाँ पर। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर सीधे ए आर आएगा, आर डैश की जगह आप सीधे यहाँ पर ए आर कर सकते हैं। इस प्रकार से भी तो कीटोन ही होता है। तो ये यहाँ पर हमारा कीटोनिक यौगिक निकल कर आता है, जिसका हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाना सीखा है कि पैरानाइट्रोप्रोपियोफिनॉन क्या होता है और कैसा उसका स्ट्रक्चर हम ड्रॉ कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है, four methyl pent three ene two one. अब इस पे ऑन आ रहा है तो इसमें फिर से क्या होगा, यहाँ पर कीटोनिक ग्रुप उपस्थित होगा। और यहाँ पर हाइड्रोकार्बन कितने हैं, पेंट है, पेंट का मतलब क्या होता है, पांच कार्बन। तो यहाँ पर क्या बनाएंगे, पांच कार्बन बना देंगे सिंगल सिंगल बॉन्ड के साथ। पहले ये बन गए हमारे पांच कार्बन, और दूसरे कार्बन के ऊपर क्या लगा हुआ है, डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन लगा हुआ है, ऑन आ रहा है ना, तो ये हो गया यहाँ पर कीटोन। और यहाँ पर थ्री ईन आ रहा है, तो यहाँ पर अगर इसको वन मान लें इस वाले कार्बन को, तो इसको टू मानेंगे, इसको थ्री, और इसके साथ तीसरे कार्बन के साथ डबल बॉन्ड लगा हुआ है, यानी कि ईन आ रहा है तो डबल बॉन्ड होगा। ये भी हमारा यहाँ पर निकल कर आता है। अब क्या देखना है आपको, अब यहाँ पर देखना है कि चौथे कार्बन के ऊपर क्या लगा हुआ है, यहाँ पर लगा हुआ है मिथाइल समूह। ये हो जाएगा यहाँ पर मिथाइल सी एच थ्री। अब ये तो पूरा यहाँ पर आके निकल गया है, ये जो यहाँ पर हम लिख रहे हैं। अब क्या करना है आपको, इन कार्बन की बैलेंसी पूरी कर देनी है हाइड्रोजन। इस कार्बन की तो बैलेंसी पूरी हो गई है यहाँ पर और इसकी नहीं हुई है तो इसका क्या आ जाएगा? सी एस थ्री इसकी भी यहाँ पर तीन ही है तो यहाँ पर हाइड्रोजन एक आ जाएगा। यहाँ पर चार हो गई है इस कार्बन की भी। इस कार्बन की देख सकते हैं आप, चार है पूरी सेम जैसी इसकी है और इसकी यहाँ पर सी एस थ्री से कंप्लीट हो जाएगी। तो ये यहाँ पर इसका संरचना निकल कर आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ है कि यहाँ पर क्या है, पैरामेथिल बेंजल्डिहाइड है। तो जैसे कि यहाँ पर बेंजल्डिहाइड आ रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, बेंजीन रिंग के साथ ऐल्डीहाइड जुड़ा होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बेंजीन लेना है और उसके साथ जोड़ देना है सी एच ओ। यहाँ पर किसी एक कार्बन के साथ आप क्या जोड़ देंगे, ऐल्डिहाइडिक ग्रुप जोड़ देंगे, यानी कि सी एच ओ। अब यहाँ पर कह रहा है पैरामेथिल बेंजल्डिहाइड, तो ये अगर इसका सब्स्टिट्यूटेड ग्रुप है तो ये होगा इसका पैरा पोजिशन, ये होगा ऑर्थो, ये होगा मेटा और ये फिर से होगा पैरा। इस प्रकार से ही चलती है सीरीज। तो यहाँ पर पैरा हमारा आ रहा है इस वाले कार्बन के ऊपर, तो इस कार्बन के ऊपर क्या जुड़ जाएगा, यहाँ पर मेथिल समूह जुड़ जाएगा, जो कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं सी एच थ्री। अब देखिए इसकी संरचना भी यहाँ पर निकल कर आ गई है। और ये तो आपको पता है कि पैरा ऑर्थो ये हम किस में लेते हैं, सामान्य नामकरण में। अगर इसका यहाँ पर आईयूपीएसी नाम लिखना चाहें तो ये होती है इसकी वन पोजीशन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, तो इसका नाम क्या होगा, फोर मिथाइल बेंजल्डिहाइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर four chloro pentane two one. अब फिर से यहाँ पर ऑन आ रहा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर कीटोनिक समूह उपस्थित होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर कीटोन ही लिख लेते हैं हम, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और इसके यहाँ पर इस तरह से कर देते हैं। अब यहाँ पर लिखा हुआ है पेंटेन, तो एक कार्बन तो ये हो गया, एक कार्बन यहाँ पर लिख लेंगे हम, ठीक है, इस प्रकार से चलेगा, एक कार्बन इस तरफ लिख लेते हैं। टू ऑन लिखा हुआ है तो आप सीधे इसको दूसरा कार्बन मानेंगे। अभी भी यहाँ पर चार कार्बन है, ये हो गया पांचवा कार्बन। अब देखिए यहाँ पर ये हो गया एक कार्बन, ये हो गया दो कार्बन, ये तीन और ये चार और ये पांच, और दूसरे कार्बन के ऊपर यहाँ पर लगा हुआ है ऑन, यानी कि ऑक्सीजन डबल बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ है। अब अगर दूसरा कार्बन ये है तो तीसरा ये है, चौथा ये है, यही तो होगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि चौथे कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है क्लोरीन, तो यहाँ पर आप क्लोरीन जोड़ देंगे। अब देखिए पूरा निकल कर आ गया है। अब हाइड्रोजन से इसकी वैलेंसी पूरी कर देंगे, यहाँ पर हो जाएगा सी एस थ्री, यहाँ पर सी एस थ्री, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर भी हाइड्रोजन, और इसकी वैलेंसी तो यहाँ पर पूरी है। तो ये इसकी यहाँ पर संरचना निकल कर आती है। और अगर इसका फॉर्मूला डायरेक्ट लिखना चाहें तो इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं, C S three C double bond O C H, यहाँ पर सी एच सी एल और यहाँ पर सी एच थ्री। यहाँ पर इस कार्बन की तीन ही वैलेंसी है तो यहाँ पर एक और हाइड्रोजन लग जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा सी एच टू। ये भी यहाँ पर इसका फॉर्मूला निकल कर आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है three bromo four phenyl pentanoic अम्ल।
यानी कि इसमें क्या है, कार्बोक्सिल समूह जुड़ा होगा, नोइक आ रहा है ना। तो सबसे पहले हम कार्बोक्सिल समूह लिख लेते हैं, सी डबल ओ एच, यही तो होता है। अब यहाँ पर कार्बन कितने हैं, यहाँ पर है पेंट, यानी कि पाँच कार्बन है, तो ये भी कार्बन हो जाएगा, ये भी कार्बन, ये भी यहाँ पर कार्बन और ये कार्बन। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच कार्बन है, और अगर ये पहला कार्बन है, क्योंकि यहाँ पर कार्बोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है तो एक कार्बन ये होगा, दो ये होगा, तीन ये होगा। तो तीसरे और चौथे कार्बन पर आप देख सकते हैं, चौथे कार्बन पर जुड़ा हुआ है फेनिल, यानी कि बेंजीन रिंग होगी सिंगल, और तीसरे कार्बन पर जुड़ा हुआ है ब्रोमो। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ब्रोमीन को ही ऐड कर लेता हूँ, यहाँ पर लिख लेते हैं बी आर, और यहाँ पर चौथे कार्बन के साथ लगा होता है बेंजीन रिंग, जो कि यहाँ पर दिखा भी रहा है फेनिल। अब यहाँ पर पूरा निकल कर आ गया है। अब आपको क्या करना है, हाइड्रोजन से इसकी बैलेंसिंग कर देनी है पूरी। तो सी एस थ्री, यहाँ पर भी कार्बन की तीन ही है तो ये हो जाएगा चार, यहाँ पर तीन है तो ये चार, यहाँ पर दो हाइड्रोजन लग गए। अब देखिए यहाँ पर जो हमारा ऊपर आईयूपीएसी नाम लिखा हुआ है उसकी यहाँ पर संरचना निकल कर आती है। और यहाँ पर तो आपको पता ही है कि जो एक ऑक्सीजन होता है वो कार्बन के साथ यहाँ पर क्या जुड़ा होता है, डबल बॉन्ड के साथ जुड़ा होता है। ये तो आप जानते ही हैं, इस प्रकार से ही रहता है ना कार्बोक्सिल समूह जुड़ा हुआ। तो ये यहाँ पर इसकी संरचना निकल कर आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार से है, यानी कि पी पी का मतलब क्या है, पैरा पैरा डाई हाइड्रोक्सी बेंजोफिनॉन। तो फिनॉन आ रहा है यानी कि ऑन आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होगा, इस प्रकार से रहता है ना। तो ये क्या होता है हमारा, ये होता है हमारा कीटोन। तो यहाँ पर कीटोन उपस्थित है, तो यहाँ पर मैं इसी को बना लेता हूँ। ये हो गया कार्बन सिंगल बॉन्ड, ये भी सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। और पैरा किसके लिए होता है, यहाँ पर पैरा होता है बेंजीन के लिए, जब हम बेंजीन की नेमिंग करते हैं। और यहाँ पर लिखा भी है बेंजो। तो यहाँ पर क्या होगा, पैरा पैरा पोजीशन पर डाई हाइड्रोक्सी जुड़ा होगा, यानी कि दो बेंजीन रिंग होगी और दो बेंजीन रिंग के साथ पैरा पोजीशन पर और दो बेंजीन रिंग के साथ पैरा पोजीशन पर जुड़ा होगा हाइड्रोक्सी समूह। एक बेंजीन यहाँ पर यानी कि एक फिनॉल यहाँ पर इस कार्बन से जुड़ा होगा और एक फिनॉल यहाँ पर इस कार्बन से जुड़ा होगा। चलिए देखते हैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पर हमारे पास स्ट्रक्चर आता है। तो यहाँ पर इस कार्बन के साथ दो बेंजीन रिंग जुड़ गई है और अगर इसका सबस्टिट्यूटेड ये है तो ये होती है इसकी पैरा पोजीशन, ये होती है इसकी ऑर्थो, ये होती है मेटा और ये फिर से होती है पैरा। तो यहाँ पर पैरा पोजीशन पर आपको क्या जोड़ना है, हाइड्रोक्सी समूह जोड़ना है जो कि OH होता है। तो ये अगर इसका ऑर्थो है, ये इसका हो जाएगा मेटा और ये हो जाएगा पैरा। तो इस वाले कार्बन के साथ यहाँ पर जोड़ना है OH और इस वाले कार्बन के साथ भी यहाँ पर जोड़ना है OH। अब यहाँ पर जो ऊपर नाम दे रखा है उससे इसे मिलाइए और देखिए क्या ये नाम सही है या फिर ये संरचना गलत है या सही है, ये देखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कीटोनिक समूह है, ये है कीटोन।
और कीटोन के साथ दो बेंजीन जुड़ी हुई है, जिन बेंजीन के साथ ऑर्थो पोजीशन पर दो हाइड्रोक्सी समूह जुड़े हुए हैं, जो कि एक ये जुड़ा हुआ है और एक यहाँ पर ये जुड़ा हुआ है। तो इसकी संरचना भी यहाँ पर निकल कर आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है, बेंजीन से निम्नलिखित बेंजीन से निम्नलिखित यौगिकों का विरचन कैसे करेंगे। विरचन का मतलब आप समझ रहे हैं निर्माण, यानी कि प्रिपरेशन है यहाँ। तो यहाँ पर हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, एम नाइट्रोबेंजोइक एसिड आपको बनाना है, यानी कि विरचन का मतलब जैसे मैंने समझाया कि इसका मतलब क्या होता है, निर्माण। और जो दूसरा है यहाँ पर वो है पैरा नाइट्रोबेंजोइक एसिड का आपको निर्माण करना है। तो ऊपर वाला आप पहचान ही गए होंगे कि मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड यहाँ पर बनाना है, जो हमने लास्ट टाइम पे भी डिस्कस किया था। वलय प्रतिस्थापन अभिक्रिया को याद करिए और अपनी कॉपी में इस अभिक्रिया को लिखिए कि किस प्रकार से मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड का निर्माण किया जाता है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर क्या लेंगे, बेंजोइक एसिड को लेंगे और बेंजोइक एसिड से निर्माण होता है यहाँ पर मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड का, जो कि हम वलय प्रतिस्थापन में भी देख चुके हैं। ये यहाँ पर होता है benzoic acid C double O H, ये हो गया बेंजोइक एसिड। जब बेंजोइक एसिड को सांद्र एच एन ओ थ्री और सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड के साथ घोला जाता है, तब यहाँ पर जो ओ एच है, तब यहाँ पर जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है ये यहाँ पर करता है इनएक्टिवेटिंग का काम, यानी कि जो भी बाहरी ग्रुप आएगा वो किसकी तरफ जाएगा, वो मेटा पोजीशन पर जुड़ेगा। यानी कि ये ग्रुप क्या करता है, इनएक्टिव होकर यहाँ पर मेटा डायरेक्शन का काम करता है, यानी कि जो भी ग्रुप आएगा वो मेटा पोजीशन पर जुड़ेगा। तो चलिए इस अभिक्रिया को आगे करते हैं। जैसे कि आपको याद हो कि यहाँ पर हमने लिया था सांद्र एच एन ओ थ्री और दूसरा हमने लिया था सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है एच टू एस ओ फोर, और जो हमारे पास यहाँ पर कंपाउंड मिलता है वो मिलता है मेटा डायरेक्टिव, जो कि इस प्रकार से होता है। अब यहाँ पर मेटा पोजीशन कौन सी होगी ये आपको जानना है। अगर ये इसकी है पैरा पोजीशन, क्योंकि यहाँ पर ग्रुप लगा हुआ है फंक्शनल, तो ये पैरा पोजीशन ही होती है, ये होती है ऑर्थो और ये होगी मेटा। तो मेटा के साथ ही आपको क्या जोड़ना है, नाइट्रो समूह जोड़ना है, यानी कि एन ओ टू आकर मेटा पोजीशन पर जुड़ जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड का यहाँ पर निर्माण हो गया है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर बेंजोइक एसिड कैसे प्राप्त करें। तो आप अभिक्रिया याद करिए, जब बेंजीन के ड्राई आइस के साथ रिएक्शन करवाते हैं, जब बेंजीन की ड्राई आइस के साथ अभिक्रिया करवाते हैं किसकी प्रेजेंस में, जब हमने वहां पर वीक एसिड की प्रेजेंस में अभिक्रिया करवाई थी तब हमारे पास मिलता है बेंजोइक एसिड, और बेंजोइक एसिड को दो कॉन्सेंट्रेटेड हाई एसिडिक सॉल्यूशन के साथ अगर घोला जाता है तो वो मेटा डायरेक्टिव क्या देता है, कार्बोक्सिलिक एसिड देता है। यानी कि आप कह सकते हैं मेटा डायरेक्टिव कार्बोक्सिलिक एसिड का एक उत्पाद देता है जिसका नाम है मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड।
ये यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा, जिसमें जो होता है, जिसमें यहाँ पर जो कार्बोक्सिलिक समूह होता है ये इनएक्टिवेट रहता है, जिसकी वजह से ये बाहरी समूह को क्या करता है, मेटा डायरेक्टिव बना देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है पैरा नाइट्रो बेंजोइक एसिड बनाना है। चलिए ये यहाँ पर निकल कर आता है हमारे पास बेंजीन। बेंजीन की रिएक्शन जब क्लोरोफॉर्म के साथ करवाई जाती है लुईस एसिड की प्रेजेंस में, और लुईस एसिड का अच्छा कार्य कौन करता है, A L C L three, ये तो आप जानते हैं फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन से। तो यहाँ पर C H three C L ये हो गया क्लोरोफॉर्म, और कैटलिस्ट यहाँ पर यूज किया जाता है A L C L three. तो यहाँ पर जो हमारे पास उत्पाद बनता है वो बनता है टॉलुइन। ये हमारा यहाँ पर टॉलुइन का निर्माण होता है। अब इसको आगे कॉन्सेंट्रेटेड एसिड के साथ रिएक्शन करवाया जाता है, यानी कि जैसा हमने यहाँ पर सांद्र एच एन ओ थ्री और सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड को लिया है, ठीक वैसे ही यहाँ पर भी लेंगे, क्योंकि इसको क्या बनाना है, मेटा डायरेक्टिव बनाना है जो आप बाहर से आएगा ग्रुप। तो एच एन ओ थ्री और प्लस क्या लेना है, सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड, ये हो गया एच टू एस ओ फोर। तो यहाँ पर जो एन ओ टू है वो पैरा डायरेक्टिव हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे पास जो निर्माण होता है पैरा नाइट्रो टॉलुइन का हो जाता है। ये यहाँ पर पैरा पोजीशन पर एन ओ टू जुड़ जाता है। अब हमें यहाँ पर चाहिए बेंजोइक एसिड, यानी कि यहाँ पर इसका करवाना होगा ऑक्सीकरण, और ऑक्सीकरण करवाने के लिए हमारे पास होते हैं हाईली ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो यहाँ पर हम रिएक्शन करवाते हैं के एम एन ओ फोर के साथ विद के ओ एच सॉल्यूशन। तो यहाँ पर आप लिखेंगे के एम एन ओ फोर जो कि हाईली ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और इसको के ओ एच सॉल्यूशन के साथ घोलेंगे पहले, जैसे कि हमने किया ही था रिएक्शन में। और साथ ही साथ आप क्या लेंगे यहाँ से, डाइल्यूटेड यानी कि तनु सल्फ्यूरिक एसिड भी यहाँ पर लेंगे। तो यहाँ से जो हमारे पास निर्माण होता है वो होता है पैरा नाइट्रो बेंजोइक एसिड का। यहाँ पर सी एच थ्री को सब्स्टिट्यूट कर लेता है सी डबल ओ एच, ठीक है। और यहाँ पर पैरा पोजीशन पर तो आप जानते हैं कि एन ओ टू लगा हुआ है, तो यहाँ पर एन ओ टू आ जाएगा। ये हमारा यहाँ पर हो गया पैरा नाइट्रो बेंजोइक एसिड। तो ये अभिक्रिया भी यहाँ पर संपन्न हुई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कुछ इस प्रकार से है कि आप निम्नलिखित रूपांतरणों को अधिकतम दो चरणों में किस प्रकार से संपन्न करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास जो पहला कंपाउंड है वो है यहाँ पर प्रोपेनॉन से प्रोपीन, और दूसरा यहाँ पर है बेंजोइक एसिड से बेंजल्डिहाइड बनाना है। तो चलिए सबसे पहला डिस्कस करते हैं प्रोपेनॉन से प्रोपीन। तो जैसे कि आप यहाँ पर जानते हैं कि प्रोपेनॉन क्या है, यहाँ पर कीटोनिक उत्पाद है, तो कार्बन डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर हो जाएगा सी एच थ्री और यहाँ पर भी सी एच थ्री। ये हमारा हो गया कीटोन जिसका नाम है प्रोपेनॉन। अब इस कंपाउंड की अभिक्रिया यहाँ पर सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ करवाई जाती है, जिससे हमारे पास आगे उत्पाद मिलता है प्रोपेन टू ऑल, यानी कि यहाँ पर हो जाता है हाइड्रोजन का एडिशन। तो यहाँ पर सोडियम बोरोहाइड्राइड यानी कि बी एच फोर, तो यहाँ पर होगा कुछ यूं कि हमारे पास जो उत्पाद मिलेगा वो मिलेगा C H three C.
यहाँ पर सी एच थ्री और इसके साथ यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन जुड़ जाएगा, यानी कि ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, और यहाँ पर हो जाएगा हाइड्रोजन। ये हमारे पास किस चीज का निर्माण हुआ यहाँ पर, प्रोपेन टू ऑल। अब यहाँ पर इस अभिक्रिया को अगर प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पर आपको करना है इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग, और इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग करवाने के लिए आपको यहाँ पर लेना होता है सांद्र एसिड। तो यहाँ पर ले रहा हूँ मैं एच टू एस ओ फोर, और एसिड के साथ साथ यहाँ पर मैं टेम्परेचर भी ले रहा हूँ लगभग 443 केल्विन। तो हमारे पास जो नया उत्पाद बनता है वो कुछ इस प्रकार से बनता है, C H three C H double bond C H two. ये हमारे पास फाइनल उत्पाद निकल कर आता है यहाँ पर, जिसका नाम है प्रोपीन। तो यहाँ पर आपने देखा कि कीटोन को रिड्यूसिंग एजेंट के साथ रिएक्शन करवाने पर हमारे पास हाइड्रोजन का एडिशन होता है, जिसमें हमारे पास प्रोपेन टू ऑल का निर्माण होता है, जो यहाँ पर देखा आपने। और फिर से यहाँ पर सांद्र एच टू एस ओ फोर को 443 केल्विन पर हीट किया जाता है इस कंपाउंड के साथ, जो यहाँ पर ये निर्मित हुआ। और हमारे पास जो नया कंपाउंड निर्मित होता रिएक्शन करने के बाद वो होता है प्रोपेन, जो हमें यहाँ पर भी चाहिए था। चलिए दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि बेंजोइक एसिड से बेंजल्डिहाइड किस प्रकार से निर्मित करेंगे। ये हमारा यहाँ पर है बेंजोइक एसिड, और बेंजोइक एसिड को अगर थायोनिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाएगा, ये है हमारा यहाँ पर बेंजोइक एसिड, और बेंजोइक एसिड को अगर थायोनिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाएँगे यानी कि एस ओ सी एल टू, तब हमारे पास जो नया यौगिक बनता है वो बनता है बेंजोइल क्लोराइड, यानी कि इस हाइड्रोजन को और यहाँ पर इस ऑक्सीजन को, यानी कि हाइड्रोक्सी समूह को यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर लेता है क्लोरीन। तो यहाँ पर हमारे पास निर्माण होता है बेंजोइल क्लोराइड। यहाँ पर इस OH को सब्स्टिट्यूट कर लेता है क्लोरीन। तो यहाँ पर आप जोड़ सकते हैं Cl, और इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं बेंजोइल क्लोराइड। आपने देखा थायोनिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाने पर बेंजोइल क्लोराइड का यहाँ पर निर्माण हो रहा है। अब इसी कंपाउंड को आपको आगे रिएक्शन करवाना है, तो रिएक्शन हमारे पास आगे प्रोसीड करती है बेरियम सल्फेट की उपस्थिति में, यानी कि यहाँ पर कैटलिस्ट लेंगे बी ए एस ओ फोर और रिएक्शन करवाएँगे यहाँ पर हाइड्रोजन के साथ, यानी कि H two in the presence of B A S O four with palladium. अब जो हमारे पास आगे कंपाउंड बनता है वो बनता है बेंजल्डिहाइड, जो हमें यहाँ पर उपलब्ध भी है और यही हमें बनाना भी है। ये यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ जाता है, जिससे यहाँ पर बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है। आप इसको ऑक्सीजन को यहाँ से हटाकर डबल बॉन्ड के साथ भी लिख सकते हैं ऊपर, यहाँ पर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और सिंगल बॉन्ड के साथ हाइड्रोजन जुड़ा होता है, और यही हमारा होता है बेंजल्डिहाइड। तो यहाँ पर आपने देखा कि बेंजोइक एसिड से बेंजल्डिहाइड का निर्माण किस प्रकार से किया जाता है, और जैसा लिखा भी था कि दो चरणों में आपको ये अभिक्रिया करनी थी, वही हमने किया भी है। पहले चरण में क्या किया, थायोनिल क्लोराइड से बेंजोइल क्लोराइड का निर्माण किया, और बेंजोइल क्लोराइड को हाइड्रोजन और पैलेडियम के साथ रिएक्शन करवा के in the presence of barium sulphate हमारे पास बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं।
यहाँ पर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अभिक्रियाओं को पूर्ण कीजिए। यहाँ पर कुछ अभिक्रियाएं दी होंगी आपको और आपको उनको पूर्ण करना है। अब इस अभिक्रिया को यहाँ से पहचानिए कि यहाँ पर दे रखा है हमारे पास बेंजीन और बेंजीन के साथ जुड़े हुए हैं हाइड्रोकार्बन, यानी कि क्या हो गया यहाँ पर एल्काइल बेंजीन हो गया, या आप इसको कह सकते हैं इथाइल बेंजीन है यहाँ पर। और इथाइल बेंजीन को यहाँ पर पोटेशियम परमैंगनेट और KOH सॉल्यूशन के साथ हीट करवाया जा रहा है। अब आप इस अभिक्रिया को याद करिए, जब हम कार्बोक्सिलिक एसिड को बनाने की विधियों के ऊपर चर्चा कर रहे थे तो वहां पर हमने एल्काइल बेंजीन से किस प्रकार से कार्बोक्सिलिक एसिड तैयार किया जाता है वो हमने चर्चा किया। तो यहाँ पर हमारे पास निर्मित होता है पोटेशियम सॉल्ट। तो यहाँ पर हमारे पास जो नया कंपाउंड मिलता है वो मिलता है पोटेशियम बेंजोइट। यहाँ पर हो जाता है डबल बॉन्ड ऑक्सीजन और यहाँ पर पोटेशियम। ये बन गया हमारे पास पोटेशियम बेंजोएट। और इस अभिक्रिया को यहीं तक आपको संपन्न करना था, तो अगर आपको यहाँ पर आयन दर्शाने हो तो आयन भी दर्शा सकते हैं। और अगर हम इसी अभिक्रिया को आगे प्रोसीड करते हैं, यानी कि वीक एसिड के साथ हम यहाँ पर रिएक्शन करते हैं, यानी कि एस थ्री ओ पॉजिटिव के साथ अगर हम यहाँ पर रिएक्शन करते हैं तो हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड का निर्माण होता है। लेकिन यहाँ पर रिएक्शन इतनी देर रखी थी तो आपको यहीं पर इस रिएक्शन को रोक देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कुछ इस प्रकार से है, यहाँ पर बेंजल्डिहाइड दे रखा है और दूसरा यहाँ पर दे रखा है प्रोपेनल, यानी कि यहाँ पर है एक एरोमेटिक, ये हो गया एरोमेटिक ऐल्डीहाइड और ये हो गया एलिफेटिक ऐल्डीहाइड। अब आप याद करिए जब हमारे पास दो अलग-अलग ऐल्डीहाइड मिलते हैं तब हमारे पास रिएक्शन कौन सी होती है? एक तो आती है एल्डोल कंडेंसेशन और दूसरी क्या थी? दूसरी थी क्रॉस एल्डोल संघनन। और यहाँ पर क्रॉसिंग ही हो रही है, यानी कि दो अलग-अलग ऐल्डीहाइड आपस में मिल रहे हैं और ये रिएक्शन हमारी कहलाती है क्रॉस एल्डोल संघनन, जिसमें हमारे पास रिएक्शन हो रही है प्रोपेनल और बेंजल्डिहाइड के बीच में। और यहाँ पर आप कैटलिस्ट पहचान ही सकते हैं, तनु NaOH को हीट करवाया जा रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास जो कंपाउंड तैयार होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है, सी एच और यहाँ पर सिंगल बॉन्ड सी और इसके साथ सी एच थ्री और यहाँ पर हो जाता है सी एच ओ। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि इस हाइड्रोकार्बन की यहाँ पर बैलेंसी पूरी नहीं है, आप देख पा रहे हैं इसको। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, इन दोनों कार्बन के मध्य हो जाता है डबल बॉन्ड। अब यहाँ पर देखिए बेंजल्डिहाइड ने दिया ऑक्सीजन और यहाँ पर जो प्रोपेनल है इसने दिया हाइड्रोजन, दोनों के अलग-अलग मॉलिक्यूल गए हैं और यही हमारी कहलाती है क्रॉस एल्डोल रिएक्शन। और अगर इस यौगिक की यहाँ पर बात करें तो इस यौगिक का नाम है टू मिथाइल। आप लिख सकते हैं अपनी कॉपी में कि किस प्रकार से यहाँ पर नेमिंग की जा रही है, फिनाइल, और आगे यहाँ पर क्या है, कार्बन है तीन, तो यहाँ पर आ जाएगा प्रोप और उसके बाद क्या आएगा टू ईन भी है और यहाँ पर तो यहाँ पर टू इनएल आएगा, या इनएल भी आप लिख सकते हैं, इनएल भी लिख सकते हैं। तो ये यहाँ पर इस अभिक्रिया का फाइनल कंपाउंड है जिसका नाम है two methyl three phenyl prop two enal, जो कि हमारी थी क्रॉस एल्डोल रिएक्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कुछ इस प्रकार से है। ये वाला यहाँ पर आप स्ट्रक्चर पहचान ही रहे होंगे, इसका नाम होता है थैलिक एसिड। और ऐसी वाली अभिक्रिया हमने कहाँ पर देखी थी? हमने देखी थी कार्बोक्सिलिक एसिड की रासायनिक अभिक्रियाओं में, जहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच के बॉन्ड का विदलन हो रहा था। यही तो अभिक्रिया देखी थी हमने। और यहाँ पर भी आपको वही करना है। इसको मैं यहाँ से खोल कर लिख लेता हूँ पूरा कि किस प्रकार से यहाँ पर सी ओ एच बॉन्ड के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ये हो गया डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ये हो गया डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। ये तो टूट नहीं सकता है डबल बॉन्ड क्योंकि स्ट्रांग होता है। और यहाँ पर ओ एच, यहाँ पर ओ एच, तो ये वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, दोनों बॉन्ड। और यहाँ पर कौन जुड़ जाएगा? यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे पास न्यूक्लियोफाइल का कार्य कर रहा है यहाँ पर, वो कर रहा है क्लोरीन। तो क्लोरीन क्या हो जाएगा? इन दोनों के यहाँ पर जुड़ जाएगा। ये आप पहचान रहे हैं कि यहाँ पर एक मोल क्लोरीन इस OH को सब्स्टिट्यूट करेगा और एक मोल क्लोरीन इस OH को यहाँ से सब्स्टिट्यूट करेगा। तो हमारे पास जो नया कंपाउंड मिलेगा वो कुछ इस प्रकार से मिलेगा। यहाँ पर भी जुड़ जाएगा Cl और यहाँ पर भी जुड़ जाएगा Cl। और इस अभिक्रिया को आपको यहीं तक संपन्न करना था क्योंकि अभिक्रिया को सिर्फ पूर्ण करना था, आपको आगे तो नहीं प्रोसीड करनी है क्योंकि आगे तो कोई क्वेश्चन मार्क था ही नहीं। और इस यौगिक का नाम यहाँ पर होता है थैलोइल क्लोराइड। ये आपको याद रखना है कि इस यौगिक का नाम यहाँ पर क्या है, ये इसका यहाँ पर नेम निकल कर आता है। और इसका नाम तो आप जानते ही हैं कि इसका नाम होता है थैलिक अम्ल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं जो कि हमारा फाइनल क्वेश्चन होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर टॉलवीन दे रखा है और टॉलवीन का करा रखा है यहाँ पर क्लोरिनेशन एच न्यू की प्रेजेंस में, यानी कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये रिएक्शन होती है। और साथ ही साथ यहाँ पर हीट भी करवा रखा है। तो यहाँ पर हमारे पास जो कंपाउंड बन रहा है इसका हालांकि नाम नहीं दे रखा है यहाँ पर, लेकिन फिर भी हम लिख लेते हैं इसका नाम है बेंजल क्लोराइड। और आगे इस अभिक्रिया को क्षार के साथ रिएक्शन करवाया गया है 373 केल्विन ताप पर। और हमारे पास जो कंपाउंड मिलता है वो कुछ इस प्रकार से मिलता है। ये हमारा यहाँ पर ऐल्डीहाइड का निर्माण हो जाता है जिसका नाम है बेंजल्डिहाइड। और ये अभिक्रिया है यहाँ पर पार्श्व श्रृंखला क्लोरिनन के पश्चात जल अपघटन किया जाता है यहाँ पर कंपाउंड का, जो कि हम यहाँ पर कर भी रहे हैं कि पहले क्लोरिनेशन करवा रहे हैं और फिर उसके बाद उसका जल अपघटन करवा दे रहे हैं, जिससे हमारे पास निर्मित हो रहा है बेंजल्डिहाइड। तो ये यहाँ पर कह सकते हैं कि बेंजल्डिहाइड बनाने की एक विधि है। और कभी क्वेश्चन पूछ भी लिया जाए कि किस प्रकार से हाइड्रोकार्बनों से ऐल्डीहाइड प्राप्त किया जाएगा, यानी कि अगर आपको एल्डिहाइडिक व्युत्पन्न ऐसा चाहिए होगा जो बेंजीन रिंग के साथ जुड़ा हो, तो आपको ये रिएक्शन यहाँ पर याद रखनी है। तो यहाँ पर समरी वीडियो समाप्त होता है। मिलेंगे नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।